दोस्तों ये वीडियो वो इंसान देखना जिसको कंसिस्टेंट प्रॉफिट कैसे जनरेट करना है उसको समझने का ज़्यादा लाइक कह सकते हो एक्साइटमेंट है। सबसे पहली बात आती है, मैं इंडियन मार्केट में बहुत ही कम ट्रेड करने की कोशिश कर रहा हूँ। मेनली जो ट्रेड हो रही है Forex market में हो रही है, बट फिर भी इंडियन मार्केट में कंसिस्टेंटली अगर प्रॉफिट कमाना है तो कुछ स्ट्रैटेजीज फॉलो करनी होती है। स्ट्रैटेजी ये है कि एक ही चीज़ के ऊपर बार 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 ट्रेड करनी होती है और वही चीज़ मैं कर रहा हूँ। उसका रिजल्ट आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा रिजल्ट भी एक तरह से पॉजिटिव काउंट हो रहा है। अब बात आती है, आप कहोगे रेड डॉट कैसे था, तो ये जो था ना काउंटर ट्रेड थी, काउंटर ट्रेड ली गई और काउंटर ट्रेड ये वाली जो है एग्जिट की गई, तो ये दोनों के दोनों तो लाइक इस तरीके से हुए। बाकी देखा जाए फुल यहाँ पे ग्रीन ही हमें देखने के लिए मिल रहा है। नेक्स्ट स्टेप की बात करें तो अभी भी लाइक यहाँ पर देखा जाए तो मैंने यहाँ पे कुछ ऑर्डर डाला हुआ है। ऑर्डर डाला था मीन्स मैंने यहाँ पे एंटर किया किस चीज़ के अंदर, एंटर किया मैंने गोल्ड मिनी के अंदर। एंटर करने का जो हमारा प्राइस था वो था 75,266 और आप नोटिस कीजिएगा बिल्कुल सही जगह पर एंटर करने की यही एक तरह से कह सकते हो एक पॉजिटिव साइड होती है कि आपको अच्छा रेट मिल जाता है। आज का लोअर जोन क्या था 75,221। अब मैंने यहां पर एंटर किया, लिमिट ऑर्डर ला के रखा हुआ था, बाय किया। बाय करने के बाद में सेकंड स्टेप क्या होगा, एंट्री हुई थी बारह बज के चौंतीस मिनट पे और बारह बज के पैंतीस मिनट पे मैंने अपना टारगेट लगाया 75,700। ये सिंपल सा टारगेट हुआ। अब मेरा यहां से लेके यहां तक का जो टारगेट है आप देखोगे तो अप्रॉक्स 500 पॉइंट है। इसका मतलब मुझको टोटल वन लॉट के अंदर 5000 रुपीस का प्रॉफिट आ जाना चाहिए। चलिए जी, बहुत अच्छी बात है। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि क्या चल रहा है। पोजीशन में जाते हैं, आप यहाँ पे देखोगे तो अभी अप्रॉक्स 17 लाइक 1800 का प्रॉफिट है। मुझे यहाँ पे कुछ भी छेड़ करने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेरे नाम पे जो काम हो रहा है ना वो कौन कर रहा है, मेरा पैसा कर रहा है। कैसे, आइए देखते हैं। चार्ट पे आप यहाँ पे जाके देखोगे तो चार्ट पे आपको शो होगा कि 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर जो एंट्री है और जो एग्जिट है उसकी बात की जाए तो कुछ इस जगह पर हमारी यहाँ पर एंट्री हुई है, ठीक। और एग्जिट हमारी कहाँ पे होने वाली है, अभी एग्जिट हमारी होगी कुछ इस जगह पर, ठीक। एंड ये सेफ एंड सिक्योर स्ट्रेटजी क्यों मैं काउंट कर रहा हूं इसको, कारण क्या है। अगर मैं यहां पर देखता हूं मेरी एंट्री फर्स्ट एंट्री यहां पे हुई है जिसके अंदर कह सकते हो मुझको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज का फंड यूज हुआ है, ठीक। फंड यूज हुआ और मुझे यहाँ पे पता है कि मैंने जिस चीज में एंटर किया है उसका ट्रेंड क्या है, ट्रेंड अपसाइड है। मुझे पता है कि वो ऐसा नहीं है कि कोई इसको मैनिपुलेट कर लेगा, बहुत अच्छी बात है, ठीक। मुझे ये बात भी पता है कि अगर ये गिरने पर आता है सो एक लेवल तक गिरता है, उस लेवल तक आने के बाद में मुझे यहाँ पे क्या करना है, सेकंड एवरेज करना है। सेकंड एवरेज में मेरे फिर से लगेंगे सिक्सटी थाउजेंड। इस तरीके से अगर आप फाइव लाख रुपीज का फंड यूज कर रहे हो मेरे भाई, खुद मैथमेटिकल कैलकुलेशन लगाइए, आप फाइव लाख रुपीस का फंड यूज कर रहे हो और आप कहते हो भाई देखो मेरा रूल तो ये कहता है कि मैं फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा फंड यूज नहीं कर सकता, तो टू पॉइंट फाइव लाख तक पहुंचने के लिए भी ना आपको फोर टाइम एवरेज करना पड़ेगा।
और मैं इसको एवरेजिंग ना काउंट करके मैं इसको बोलूंगा कि करेक्ट एंट्री। आप नोटिस करो करेक्ट एंट्री यहाँ पे हुई, होने के बाद में टारगेट अचीव होता है तो बहुत अच्छा। मैं तो चाहूंगा कि यहाँ से ये तुरंत नीचे की तरफ गिरे और जो मेरा एवरेजिंग पॉइंट है उस एवरेजिंग पॉइंट पे आए। आने के बाद क्या होगा, अब मेरा जो बाइंग प्राइस ये था, बाइंग प्राइस वो मान लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक के आ जाता है नीचे की तरफ, ये आ जाता है 74,500 तक। तो मेरे भाई यहाँ जो मैंने बाय किया था और यहाँ जो मैंने बाय किया है तो इसको डिवाइड बाय टू करो तो मेरा एवरेजिंग प्राइस कुछ यहाँ आएगा निकल कर, यहाँ पे आएगा प्राइस अप्रोक्स 74,000 या 75,000 पे। तो भाई एक बात तो सोचो, नीचे से जब ऊपर की तरफ प्रॉफिट गेन होगा तो उस कंडीशन में मेरे प्रॉफिट भी तो फिर उसी हिसाब से टू लॉट के हिसाब से काम करेंगे ना, सिंपल सी बात आती है। तो ये चीज अपने दिमाग में बिठाइए कि एक चीज पर काम करने का हमें प्रॉफिट ये मिलता है। सेकंड पॉइंट एक और आता है जो मैं बार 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 कह रहा हूं कि अगर आप एक लॉट में काम कर रहे हो, एक लॉट जो होते हैं वो क्या होते हैं, वो इक्वल होते हैं हंड्रेड लॉट्स ऑफ किसके, गोल्ड पीटल के। मान लीजिए मैं कहता हूं कि एक लॉट इक्वल है हंड्रेड ग्राम ऑफ गोल्ड, ठीक। मैं कहता हूं मुझे हंड्रेड ग्राम नहीं, मुझे वन फिफ्टी ग्राम चाहिए, तो भाई फिफ्टी ग्राम का कहां से लेके आएंगे, तो आप क्या कर सकते हैं, इसी के अंदर प्लस कर देंगे आप फिफ्टी लॉट गोल्ड पीटल। सो इस तरीके से आप मैथमेटिकली देखा जाए तो अगर आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं फॉर सेफ्टी पर्पस कि पहली एंट्री मैंने बना दी यहाँ पे हंड्रेड ग्राम गोल्ड के अंदर, अब मैं सेकंड एंट्री यहां बनाना चाहता हूं फिफ्टी ग्राम के अंदर, फिर नीचे की एंट्री बनाना चाहता हूं फिफ्टी ग्राम के अंदर। सो अब फिफ्टी ग्राम का मतलब क्या होगा, यहां पर फिफ्टी ग्राम की मैं बातें कर रहा हूं, फिफ्टी क्वांटिटी ऑफ गोल्ड पीटल। इसी तरीके से यहां पर भी मैं फिफ्टी क्वांटिटी लूंगा गोल्ड पीटल। एंड एक बात ध्यान रखिए, जैसे अभी सितंबर चल रहा है तो मेरे भाई आप अक्टूबर मंथ का फ्यूचर डेरिवेटिव ले लीजिए, आपको रोक कौन रहा है। देखो यूएसडीएनआर के अंदर हम लोग क्या करते थे, बारह महीने आगे के कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम कर सकते थे, यहाँ पर हम केवल थ्री मंथ आगे के कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम कर सकते हैं। बारह महीने आगे कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम करने पे ना हमको एक साइकोलॉजिकली ये कह सकते हो एक स्टेबिलिटी मिल जाती थी कि मैंने जो ट्रेड लिया ना वो छः महीने सात महीने तक मैं उसको कैरी फॉरवर्ड कर सकता हूँ। बट जो रियल में प्रोफेशनल ट्रेडर है उसको पता है कि अगर किसी भी ट्रेड के अंदर मुझे लॉस दिख रहा है, ठीक है, तो लॉस दिख रहा है का मतलब ये हो जाता है कि उस ट्रेड में मुझे लॉस तो हो चुका है ना। अब वहां पे मान लीजिए मुझे माइनस टेन थाउजेंड दिखाई दे रहे हैं, तो वो टेन थाउजेंड मेरे अकाउंट से कट चुके हैं। अब ये ट्रेड मान लीजिए मैंने अक्टूबर मंथ में क्लोज कर दी और अक्टूबर मंथ में उसी टाइम मैंने नवंबर मंथ की ट्रेड एक्टिवेट कर दी, तो ये जो माइनस हुआ इसको मुझे नेक्स्ट मंथ की ट्रेड के अंदर पॉजिटिव लेके जाना है। ये बात मुझे स्टेबल माइंड में पता होनी चाहिए। अगर ये बात मुझे समझ में आ गई साइकोलॉजिकली तो मुझे ये प्रॉब्लम नहीं होगी कि बारह महीने आगे कॉन्ट्रैक्ट नोट में काम करना है, थ्री, थ्री मंथ में करना है, ये फालतू की बातें हो जाती हैं। क्लियर?
तो ये तो बात हो गई यहाँ तक की बातें। अब बात आती है, काफ़ी लोग परेशान हो रहे हैं, गोल्ड के अंदर एंट्री करनी है तो कौन से वाले गोल्ड को देखना है? भाई ये वाले गोल्ड को देखना है। मैंने यहाँ पे कौन से गोल्ड को देखा है, मैंने यहाँ पे ये वाले स्पॉट प्राइस जो है गोल्ड का स्पॉट प्राइस, इसको चेक किया। चेक करने पर पता लगा मेरी एंट्री पॉइंट बैठती है यहाँ पर और मेरा एग्जिट पॉइंट बैठता है यहाँ पर। मैंने यहाँ पर इसको कैलकुलेशन कैसे की मैं समझा देता हूँ, ये वीडियो के अंदर काफ़ी लोग पूछते रहते हैं, मैं ये कैलकुलेशन आपको यहाँ पे समझाता हूँ। देखो दोस्तों, अगर मैंने देखा कि मेरा ये प्राइस है कि पच्चीस सौ तिरपन, सॉरी छब्बीस सौ तिरपन मेरा एंट्री पॉइंट है, ठीक, और मेरा एग्जिट पॉइंट मुझे लगा कि भाई छब्बीस सौ सत्तर मेरा एग्जिट पॉइंट है, तो मुझे इसको मैथमेटिकली शिफ्ट करना है इंडियन मार्केट वाले गोल्ड के साथ में, ठीक है। देखो ये वाला गोल्ड हुआ, ये तो हुआ फोर एक्स गोल्ड, बट मैं इंडियन मार्केट का गोल्ड देखूंगा तो ये ये वाला गोल्ड है ये, ठीक है। अब इसमें तो आपको अलग प्राइस दिख रहा है, बट मुझे ये वाला प्राइस नहीं चाहिए, मुझे देखना ही नहीं है, मुझे XAUUSD देखना है। मैंने इसको खोला, मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले इसको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर लेकर गया। ध्यान से समझना, ये मैं चैट जीपीटी की मदद से करूं या खुद मैथमेटिकली करूं, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है, ये आपको समझना होगा। यहाँ पर मैंने देखा कि इसका प्राइस क्या चल रहा है, मैं यहाँ पे गया और यहाँ पे गया, दोनों जगह पे गया फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे। मैंने चेक किया कि भाई ये वाली जो कैंडल बनी है, ध्यान से समझना, ये वाली कैंडल जो बनी है इसका प्राइस क्या चल रहा है। इसका प्राइस मैंने ओपन करके देखा, ओपनिंग प्राइस क्या था इसका टू सिक्स फाइव सिक्स, ये ऊपर की तरफ यहाँ पे दिखता है, क्या है इसका प्राइस टू सिक्स फाइव सिक्स। तो मैंने देखा टू सिक्स फाइव सिक्स डॉलर, ठीक, क्या बोलूंगा मैं कि इक्वल्स है, इक्वल किसके है, मैं यहां से गया इधर की तरफ अपने नवंबर मंथ के फ्यूचर डेरिवेटिव पे, और मैंने पर्टिकुलर पर्टिकुलर जो मेरी कैंडल चल रही है वो चेक की, तो मैंने देखा इसका ओपनिंग प्राइस क्या है सेवन फाइव फोर फोर टू, तो मैं इसको सेवन फाइव फोर फोर जीरो मान लेता हूं, सेवन फाइव फोर फोर जीरो, ये हो गया। अब क्या है, मुझे निकालना है मेरा प्राइस, किस चीज का प्राइस, ये वाला प्राइस नीचे कि भाई मेरी एंट्री पॉइंट कहाँ पे होनी चाहिए, तो टू सिक्स फाइव थ्री कितने होंगे, सबसे पहले तो मैं ये पूछ लूंगा टू सिक्स फाइव थ्री देन कितने होंगे, ठीक, ये पूछ लूंगा। सेकंड में पूछ लूंगा कि two six seven zero, two six seven zero dollar, आगे डॉलर भी लिखना है, ये कितने होंगे। तो मैं ये एक बार चैट जीपीटी से पूछ लेता हूं, तो आपके सामने आंसर खुद दे देगा, वरना आप खुद भी मैथमेटिकली निकाल सकते हो, इतना बड़ा मैथ नहीं है। सो इस तरीके से मुझको मेरी वैल्यू मिल जाएगी। मैंने इससे पूछा कि भाई ये इक्वल इतना है तो ये कितना होगा, ये मेरा जो एंट्री प्राइस होगा इसकी बात कर रहा हूं, तो इसका एंट्री प्राइस निकल के आया कि भाई सेवन फाइव टू सेवन थ्री, ये मेरा एंट्री पॉइंट होगा। चलो जी बहुत अच्छा। इसी तरीके से मेरा टारगेट जोन जो होगा, मैंने पूछा टू सिक्स सेवन जीरो डॉलर कितना होगा मेरे भाई, देन उस कंडीशन में यहाँ पर हमें मैथमेटिकली बहुत इजीली बता देता है कि इतना बैठेगा सेवन फाइव एट टू टू। तो मैंने यहाँ पे अपना टारगेट कितना रखा हुआ है सेवन फाइव सेवन जीरो जीरो, मैंने अपना टारगेट रखा हुआ है। बिकॉज ऐसा नहीं है कि मुझे बिल्कुल ऊपर का टॉप चाहिए कि बिल्कुल ऊपर का टॉप चाहिए और बिल्कुल बॉटम चाहिए। मैंने यहाँ पे एंटर किया, बहुत अच्छा, तालियां। एंटर करने के बाद अब मुझे वेट करना है, वेट करने के बाद मैं यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आने पर मेरा टारगेट अचीव हो जाएगा और मैं एग्जिट कर जाऊंगा। सिंपल ये चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। एंड मैं एक बात और बताना चाहता हूँ, काफ़ी सारे लोग सोच रहे हैं कि मैं इंडियन मार्केट में काम करना बिल्कुल बंद कर दिया है, मैं शो नहीं कर रहा हूँ, वीडियो दो दिन में एक डालता हूँ। भाई रीज़न उसके पीछे ये है क्योंकि जब आपको लाइक पता लग जाए कि एक्चुअल में रियल पैसा कहाँ पर बन रहा है, क्लियर, असली पैसा कहाँ पर बन रहा है और कैसे उसको बनाना है, देन उस कंडीशन में आप काम वहां पे करना ज़्यादा प्रेफर करोगे। मैं यहाँ पे आपको लाइक एक स्क्रीनशॉट लगा रहा हूँ, लाइक आप स्क्रीनशॉट देखिए तो आप समझ जाओगे कि असली गेम जो है वो कैसे खेला जा रहा है। अगर मैं इंडियन मार्केट में यहाँ पे काम कर रहा हूँ देन उस कंडीशन में यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा टैक्सेस एंड चार्जेस भी पे करने पड़ रहे हैं। बट अगर मैं Forex market की बात करूँ तो वहाँ पे मेरे टैक्सेस एंड चार्जेस ना के बराबर काउंट होते हैं। तो ये चीज़ मुझे एक बेनिफिट वहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। आप यहाँ पे देखोगे लास्ट डे की बात करें, लाइक अप्रॉक्स जिसको देखो तेईस तारीख की बात की जाए तो तेईस तारीख में गोल्ड के अंदर जो मूवमेंट थी उस गोल्ड की मूवमेंट के ऊपर अप्रॉक्स seven eight four four dollar का नेट प्रॉफिट देखने के लिए मिला। और इसके ऊपर जो टैक्स लगेगा पता है कितना है? जीरो। ठीक, अगर यही प्रॉफिट इंडियन मार्केट में निकाल लिया जाता तो ये मान के चलिए इस पर टैक्स कितना होता, अप्रॉक्स कम से कम थर्टी परसेंट टैक्स यहाँ पे कट जाता। ठीक है, सो ये चीजें आती है। यहाँ पर इंडियन मार्केट में अगर आप काम कर रहे हो ना तो स्टार्टिंग में आप छोटे अमाउंट से काम करना स्टार्ट कीजिए और करते करते जब आपको एक्सपीरियंस गेन हो जाए मेरे भाई तो आप यहाँ से निकलने की प्लानिंग बनाइए। यही रूल होना चाहिए। मैंने बहुत पहले से बोलता आ रहा हूं कि हमें आरबीआई अप्रूव्ड पेयर में काम करना है, सेबी रजिस्टर्ड ब्रोकर में काम करना है, बट अभी मेरा खुद का यहाँ पे लाइक कह सकते हो मोटिव चेंज हो चुका है। यहाँ पे काम करो, काम करके पैसा कमाओ और पैसा कमा के बाहर काम करो। सिंपल सी बात है, जब आपको बड़े प्रॉफिट देखने की आदत पड़ जाएगी देन उस कंडीशन में आप एक साइकोलॉजिकली स्टेबल ट्रेडर कहलाओगे। एंड मैं यहाँ पे ज़्यादा लाइक तामझाम दिखाना कि मैंने ये ट्रेड की, मैंने ये वाला पैटर्न बनाया, ये किया वो किया, फालतू की बातें हैं। एक्चुअल जो वर्क करता है वो है आपका माइंडसेट, कि आप किस तरीके के माइंडसेट के साथ वर्क कर रहे हो। अभी स्टार्टिंग में आप यहाँ पे चाहे पचास हज़ार से काम कर रहे हो, ये मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि आप किस तरीके से अपनी एंट्री लेते हो और किस तरीके से अपने टारगेट लेते हो। पूरा दिन ट्रेड ना बने तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं आपको परसों की या कल की बात करता हूँ तो हुआ क्या, मैंने एंटर किया, एंटर किया मैंने अप्रॉक्स सेवेंटी, मैं देखता हूँ सेवेंटी थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड पर ये मेरी एंट्री जोन थी। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, देखो आपको, हम्म, यहाँ पर, यहाँ मेरी एंट्री थी ठीक इस जगह पे सिक्स हंड्रेड, यहाँ ये मेरी एंट्री थी कल की, लास्ट डे की, आई थिंक चौबीस तारीख की, ये मेरी एंट्री थी यहाँ पर, बिल्कुल करेक्ट एंट्री थी, बिल्कुल परफेक्ट एंट्री। एंड मैं यहाँ पर कितने पॉइंट लेके निकल गया, ओनली वन फिफ्टी पॉइंट।
150 पॉइंट मीन्स बैठते हैं कि अप्रॉक्स 1500 रुपीज मैं यहाँ से लेकर निकल गया। जबकि अगर मैं रुका रहता अभी तक के तो अप्रॉक्स मुझे अच्छा खासा लंबा चौड़ा प्रॉफिट बन सकता था। बट एक बात ध्यान रखिएगा, trading के अंदर एक रूल इंप्लीमेंट कीजिएगा कि आप किसी भी चीज़ का लो नहीं पकड़ सकते, नॉट पॉसिबल. किसी भी चीज़ का हाई आप नहीं पकड़ सकते। आप क्या कर सकते हो, आप जो बीच का उसका रास्ता है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक का, जब वो यहाँ से चलना चालू हो चुका, आपने एंटर कर लिया, तो आप बीच में ही अपने रास्ते को डिसाइड कर लीजिए। और जब आपका ये रास्ता बार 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 आप इस पे चलोगे और आपको दिखाई देगा कि यार ये तो सच में प्रॉफिट पहुंचाता है, तो एक बहुत कंसिस्टेंट प्रॉफिट प्रोवाइड करता है। जब आपको ये चीज़ दिखती है आपके कंसोल के अंदर, देन उस कंडीशन में आप अपनी क्वांटिटी को बढ़ाते रहिए। देखो मैं यहाँ पे क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ाना नहीं चाहता, मैंने आपको पहले ही बता दिया। रीज़न इसके पीछे सिंपल सा है कि मुझे तो यहाँ पर इंडियन मार्केट में प्रैक्टिस करने का गेम खेलना है। आप मेरी क्वांटिटी अगर देखना चाहते हो तो Forex market में आप चेक करोगे, इंटरनेशनल Forex में, तो वहाँ पर अप्रॉक्स 40 लॉट्स, 41 लॉट एक नॉर्मल एंट्री जोन है गोल्ड के अंदर बात करें। अगर मैं बात करूँ सेम क्वांटिटी ऐड होती है और 40 lots, it's not like easy, ये बात ध्यान रखना। ये सारी चीज़ें जो होती हैं एल्गो के थ्रू होती है, ठीक। साइकोलॉजिकल प्रेशर मैनेज करना इम्पॉसिबल है। एंड रही बात एंट्री एग्जिट एंड रही बात इन चीज़ों की कि क्या करना है कैसे करना है, ये सारी एल्गो बेस्ड होती है, ठीक है। सो इस तरीके से आप एंटर एग्जिट कीजिए and safe and secure way में वर्क करेंगे तो आपको यहाँ पे लॉस होने की प्रोबेबिलिटी ना के बराबर काउंट होती है गोल्ड के अंदर भी। आप यहाँ पे देखो प्रॉफिट आना चालू हो चुका है, ठीक है। मैं यहाँ पे प्रॉफिट आना चालू हो चुका है धीमे धीमे। यहाँ एंट्री है और बिल्कुल कहाँ पे अप्रॉक्स टू सिक्सटी सिक्स पर, 266 कहाँ है आप देख लीजिए, हिसाब लगाइए कैसी कितनी सटीक एंट्री बनती है गोल्ड के अंदर भी। बिल्कुल प्रॉपर जगह पे एंट्री हुई है और प्रॉपर जगह से आप देखो गोल्ड ने मूवमेंट करना चालू कर दिया और अभी शाम के समय न्यूज आती है और ये नीचे गिर जाता है तो मैं ज्यादा खुश होऊंगा। टारगेट अचीव हो जाए तो बहुत अच्छी बात है यार, खुश होते हैं, बट अगर ये नीचे गिर जाएगा मुझे और ज़्यादा खुशी होगी क्योंकि मैं नीचे इसको ढंग की जगह पर और भी अच्छे तरीके से एवरेज करना ज़्यादा प्रेफर करूंगा, ठीक है। सो इस तरीके से गेम खेलेंगे तो ज़्यादा लंबा चलेंगे। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होंगी। किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन है ना तो नीचे क्या कर सकता है, कमेंट करके बोल सकते हैं वो, ठीक। दूसरी बात आती है, किसी को लगता है कि मुझे भी गोल्ड के अंदर काम करना है, सिंपल चीज़ों पे देखो मेरी स्ट्रैटेजीज बिल्कुल सिंपल ही होती है। आने वाले टाइम में मैं क्या करने वाला हूँ, जो मेरे पेड मेंबर्स हैं उनके साथ में एक डिस्कशन वीडियो की किस तरीके से उन्होंने अपनी साइकोलॉजी डेवलप की। देखो मेरी स्ट्रैटेजीज हैं सिंपल ही, मेन चीज़ है काम करने का तरीका, आपको किस तरीके से एंटर करना है, किस तरीके से एग्जिट करना है, और एंट्री 10%, एग्जिट 10%, वेट करना 80%। और ये वेट करने वाली स्ट्रैटेजी भाई देखो मैं तो इसमें अच्छा बनता जा रहा हूँ, मैं कोई परफेक्ट नहीं हुआ बट मैं अच्छा बनता जा रहा हूँ। मुझे पता है कि मैंने एंटर कर लिया, मेरा 10% वर्क पूरा, एग्जिट करना है वो 10% वर्क पूरा, बीच का जो गैप है ना वो वेट करना कि यहाँ एंटर किया और ये मेरा टारगेट है, मैंने डिसाइड किया है, सो उस कंडीशन में यहाँ से लेके यहाँ तक के जो मूवमेंट होती रहेंगी।
इस मूवमेंट को वेट करना, यही असली स्ट्रैटेजी है, यही असली वर्क है जो आपको कंसिस्टेंट प्रॉफिट प्रोवाइड करने की तरफ लेकर जाएगा। तभी आपका पोर्टफोलियो ग्रीन ग्रीन दिखाई देगा। और एक बार मेरे भाई एक महीने अगर आपने ग्रीन ग्रीन प्रोफाइल देख लिया ना, अपना कॉन्फिडेंस लेवल सातवें आसमान पे होता है और वही कॉन्फिडेंस लेवल आपको जनरेट करना होगा जो कि आपको ना तो किसी कॉलेज में मिलता, ना ही कोई इंसान आपको पेमेंट देकर सिखा सकता। वो आपको धीमे धीमे जनरेट करना होगा और आपका पोर्टफोलियो जब ग्रीन दिखाई देगा वो तभी आप उसको एग्जिट या एंट्री करने की बातें करेंगे, ठीक है। सो किसी के माइंड में कोई क्वेश्चन हो, कुछ हो तो नीचे कमेंट कर सकता है। और किसी को लाइक लर्निंग पर्पज के लिए समझना है कि मुझे भी गोल्ड में काम करना है, देखो इंडियन मार्केट के में करो, इंटरनेशनल में करो, लॉजिक सेम होने वाला है, तो टेंशन की कोई बात नहीं है। तो नीचे आप जाके क्या कर सकते हो, मैंने एक फॉर्म फिल करने के लिए दिया है, ठीक, आप उस फॉर्म को फिल कर सकते हो नीचे की तरफ, एंड मैंने नंबर दिए हैं, उन नंबर पे डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, आपको मेरी टीम की तरफ से रिप्लाई दे दिया जाएगा, ठीक है। रिप्लाई थोड़ा सा लेट हो सकता है, रीज़न क्या है, लाइक मेरा भी फोकस जो है टोटली फोकस इधर जा चुका है, ठीक, तो अभी मैं उधर भी ज़्यादा फोकस दे रहा हूँ। तो नीचे कमेंट करके या फॉर्म फिल करके आप कंटिन्यू जुड़ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। I wish आपको ये बातें अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।